दोस्तों अगर आप यूज़ कर रहे हैं शाओमी का हाइपर ओएस, आपको पता ही है कि अभी इंडिया में अपडेट नहीं आया है, पर आप चाइनीज़ रोम यूज़ कर रहे हैं जो कि हाइपर ओएस की, उसके अंदर आप के अंदर प्रॉब्लम ये आ रही है हाइपर ओएस के अंदर आपको उसके अंदर गूगल प्ले स्टोर नहीं मिल रहा है, ना ही आप उसको इंस्टॉल कर पा रहे हैं। तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है, आज की इस वीडियो में आपको दो मिनट के अंदर बता दूंगा कैसे आप अपने हाइपर ओएस के अंदर गूगल प्ले सर्विसेज को एनेबल कर सकते हैं और गूगल प्ले स्टोर को इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं मेरे फ़ोन के अंदर हाइपर ओएस इंस्टॉल है और गूगल प्ले सर्विसेज को एनेबल भी करना मैं आपको बता दूंगा। आपको कुछ नहीं करना, सेटिंग में जाके ऐप्स में आपको जाना है, ठीक है, और ऊपर थ्री डॉट आपको दिखाई दे रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करके शो ऑल ऐप्स कर देना है और आपको सर्च कर लेना है गूगल। ठीक है, सिर्फ गूगल आपको सर्च करना है और आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपको गूगल प्ले सर्विसेज दिखाई दे रही है, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, और इसको एनेबल पे क्लिक करना है और आपको जो है बेसिक गूगल जो है यहाँ पर सर्विसेज दिखाई दे रही है, इसको एनेबल कर लेंगे तो आपकी सारी जो गूगल प्ले सर्विसेज की एनेबल हो जाएंगी। ठीक है, सर्विसेज। फिर आपको कुछ नहीं करना, गूगल प्ले स्टोर इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी गूगल प्ले स्टोर की। ठीक है, तो जैसे ही आप इसको एनेबल करेंगे गूगल प्ले सर्विसेज की जो कि बेसिक है, और उसके बाद जो है आपका गूगल प्ले स्टोर इंस्टॉल होने लगेगा। यहाँ पर आप देखिए, ठीक है, ये सेकंड मेथड, आपको सबसे पहले गूगल प्ले सर्विसेज को एनेबल करके और गूगल प्ले स्टोर को इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए, अब मैं इसके अंदर अपना अकाउंट डाल देता हूँ और इजीली आप इसके अंदर जो कि कोई भी चीज़ डाउनलोड करेंगे तो आपकी गूगल गूगल प्ले सर्विसेज तो एनेबल हो चुकी हैं और गूगल प्ले स्टोर भी आ चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए, तो आप इजीली इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत दोस्तों सिंपल मेथड है। ठीक है, और दोस्तों आपको ए पी के की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर आप जाइए, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको प्ले स्टोर की लिंक मिल जाएगी और ईजिली इसको इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, तो इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। सबसे पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो दोस्तों, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको और भी अपडेट की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आपको और कौन-कौन से वीडियोस चाहिए एम आई यू आई से रिलेटेड या हाइपर ओ एस से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। और आप ही के सामने गूगल डाउनलोड मैंने कर दिया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने हाइपर ओ एस के अंदर गूगल प्ले सर्विसेज को एनेबल कर सकते हैं और गूगल प्ले स्टोर को यूज़ कर सकते हैं। कोई भी रोम हो, अगर आपके पास हाइपर ओ एस नहीं है तो आपके पास चाइनीज़ रोम है एम यू आई की, तो उसके अंदर भी ये मेथड है, इस तरीके से आप उसको यूज़ कर सकते हैं प्ले स्टोर को। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.